नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। कल से खत्म होगी शनि की ढैया, इन पाँच राशियों को मिलेगी अपार खुशियाँ। जी हाँ दोस्तों दोस्तों ज्योतिष शास्त्र में शनि को न्याय का देवता बताया गया है। ऐसा बताया जाता है कि शनिदेव मनुष्य को उनके कर्मों के हिसाब से शुभ और अशुभ फल देते हैं। यदि किसी व्यक्ति के कुंडली में शनि शुभ स्थिति में हो तो इसकी वजह से उस व्यक्ति को अपने जीवन में सभी सुख सुविधाओं की प्राप्ति होती है। उस व्यक्ति का जीवन हँसी खुशी में व्यतीत होता है। हिंदू धर्म में शनि ग्रह को सबसे पापी ग्रह भी माना जाता है। शनि को सबसे अधिक क्रोध वाला देव भी माना जाता है। शास्त्रों में ऐसा कहा गया है कि जिस भी इंसान के ऊपर शनि का प्रभाव पड़ जाता है तो उस इंसान के जीवन में मुसीबतों का आना शुरू हो जाता है। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। अगर शनिदेव की शुभ स्थिति में हो, शनिदेव उच्च के हों और शनिदेव बेहतर राजयोग और धनयोग का निर्माण कर रहे हों या अपनी स्वयं की राशि मूल त्रिको-, त्रिकोण राशि में हो, तो दोस्तों शनिदेव रंक से राजा भी बना देते हैं इंसान को। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको हम बताएँगे कि कल से यानी कुछ राशि वाले जातकों के ऊपर शनिदेव मेहरबान होने वाले हैं और इनकी ढैया अब खत्म होने वाली है। दोस्तों बुरा प्रभाव शनिदेव का खत्म करने के लिए आपको ज्यादा से ज्यादा शनिदेव के मंत्रों का जाप भी करना चाहिए ताकि आपके ऊपर शनिदेव का अशुभ प्रभाव ना हो। हिंदू धर्म की मान्यताओं के अनुसार शनिदेव को खुश करना काफी मुश्किल होता है। जिस इंसान पर शनिदेव एक बार मेहरबान हो जाते हैं तो उसके तो जैसे किस्मत ही चमक जाती है। उनके जीवन में अपार खुशियाँ प्राप्त होती नजर आएगी। उनकी किस्मत में पैसा आने वाला होता है। शनिदेव का प्रकोप भी जब किसी पर पड़ता है तो उस दिन से ही उसका बुरा समय शुरू हो जाता है। जब शनि किसी पर मेहरबान होते हैं तो उसकी किस्मत ऐसे चमकती है कि बस मानो बस अब राजाओं जैसी यानी कि किस्मत हो जाती है और राजाओं जैसे सुख सुविधा प्रदान करने ल-, वाले होते हैं। उन लोगों के जीवन में खुशियों की बहार आ जाती है। आपको बता दें दोस्तों कि कल से खत्म हो रही है कुछ राशि वाले जातकों की ढैया। आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों कि शनिदेव की चाल बहुत ही धीमी होती है। यह एक राशि से दूसरी राशि में अपना स्थान बदलने में लगभग ढाई वर्ष लगा देते हैं। यानी अगर किसी व्यक्ति की राशि में शनिदेव उपस्थित हों आ जाएँ तो ढाई वर्षों तक वहीं पर विद्यमान रहते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर किसी इंसान के ऊपर शनि की महादशा, साढ़े साती या शनि की ढैया और शनि के यानी कि अंतर्दशा चल रही है तो जीवन में उसके कई प्रकार की परेशानियाँ भी उत्पन्न होने लगती है। दोस्तों अब आपके ऊपर शनि का जो ढैया होगा, शनि का भारीपन होगा, वह अब कल से खत्म होगा। दोस्तों अब इसको आप कैसे पहचानेंगे कि शनिदेव आपके ऊपर भारी हैं, शनिदेव आपके ऊपर प्रकोप कर रहे हैं? इसके लिए ज्योतिष शास्त्र में कुछ ऐसे उपाय बताए गए हैं जिसकी सहायता से आप इस बात के अनुसार यानी कि जान सकते हैं। आपको बता दें कि ज्योतिष शास्त्र में यानी कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जिन लोगों के ऊपर शनिदेव भारी रहते हैं, उन लोगों के सिर के बाल गिरने लगते हैं। सिर के बाल उजड़ यानी कि एकदम से गिर जाते हैं और वो थोड़ा सा टकले हो जाते हैं। ऐसे संकेत इस बात की तरफ़ से भी इशारा करते हैं कि उस व्यक्ति के ऊपर शनि की छाया पड़ना शुरू हो जाती है। अगर आपको अपने जीवन में इस तरह के संकेत मिल रहे हैं तो तुरंत आप शनिदेव को प्रसन्न करने का उपाय कीजिए। दोस्तों, अशुभ शनि की वजह से व्यक्ति गलत कामों की तरफ़ जाने लगता है। व्यवहार में उसके चिड़चिड़ापन या बदलाव आने लगता है। मन में उसके कई तरह के बदलाव देखने को मिलते हैं। व्यक्ति को किसी न किसी नुकसान का सामना करना पड़ता है। शनि भारी होने पर व्यक्ति का स्वभाव बदल जाता है, शरीर में आलस्य बन जाता है। एक काम को करने के लिए कई दिन लगा देते हैं, यानी टालना शुरू कर देते हैं। इतना ही नहीं, बल्कि शनि खराब होने की वजह से काम काज में बाहर बाधाएँ उत्पन्न होने लगती है। दोस्तों, आपको बता दें कि कल से शनिवार का दिन भी रहेगा और विशेष राजयोग और धनयोग का निर्माण होगा, जिसके कारण इन पाँच राशि वाले जातकों के ऊपर शनिदेव अपार खुशियाँ बरसाएँगे। दोस्तों कभी कभी तो ऐसा होता है कि जब बाधाएँ उत्पन्न होती है तो बनता बनता काम भी बिगड़ जाता है। शनि खराब होने की वजह से स्वभाव में नकारात्मक देखने को मिलती है। बाल, नाखून, दाढ़ी हमेशा बड़े होते हैं। इंसान की रुचि मांस, मदिरा खाने पीने में अधिक होने लगती है। अगर किसी व्यक्ति के ऊपर शनि का अशुभ प्रभाव हो तो इसकी वजह से उसके जूते चप्पल चोरी हो जाते हैं। घर की दीवारें अचानक से गिरने लगती हैं या दरारें पैदा हो जाती हैं। आपस में संबंध पति पत्नी के बीच दरार होता है, अलगाव की स्थिति पैदा होती है और आपके पत्नी आपके मायके चली जाती हैं और आपको अकेला ही रहना पड़ता है। पालतू जानवरों की अचानक से मृत्यु हो जाती है। इंसान नौकरी या बिज़नेस को लेकर अधिक परेशान होने लगता है। और दोस्तों, अगर आपको अपने जीवन में इस तरह के संकेत नज़र आते हैं तो आपको तुरंत सावधान हो जाना चाहिए और भगवान शनिदेव को प्रसन्न करने का उपाय करना चाहिए। शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए, उनके प्रकोप से बचने के लिए आपको ओम शम शनैश्चराय नमः और पीपल के वृक्ष के नीचे सरसों के तेल का दीपक, काली उड़द और काला तिल आपको किसी काले कपड़े में बाँध के तीन बार उल्टे बार के, चाहे तो पीपल के वृक्ष के नीचे डालें या आप किसी गरीब निर्धन को दें। शनिवार के दिन आप कोई भी काली वस्तु ना खरीदें, खासकर तेल, नमक, लोहा इत्यादि बिल्कुल ना खरीदें, काले कपड़े ना खरीदें, काले वस्त्र ना खरीदें, बल्कि इन चीज़ों का दान देंगे तो शनिदेव आप पर मेहरबान रहेंगे। ज्योतिष में बहुत सारे उपाय बताए गए हैं, जिनमें से कि आप चाहें तो शनि का चालीसा पाठ कर सकते हैं। शनि का महा यानी जो महामृत्युंजय जाप को तो कर ही सकते हैं, चूँकि शिव जी शनिदेव के गुरु हैं और ये शिष्य हैं, इसलिए ओम नमः शिवाय का जाप करें और हनुमान चालीसा सुंदरकांड का भी पाठ करें। और यहाँ पर शनि अष्टक का पाठ करें, सूर्यदेव की उपासना करें, क्योंकि सूर्यदेव इनके पिता हैं। पीपल के वृक्ष का पूजन करें जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके और आप कम से कम 108 बार शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष का आप परिक्रमा किया करें। घोड़े की नाल पहने, अंगूठी धारण करना आप कर लें। ये सभी चीज़ें प्रमुख है। शनिदेव से संबंधित मंत्र भी ओम प्राम प्रीम सह शनिश्चराय नमः।
इस मंत्र को कम से कम कम से कम आपको 108 बार जाप करना है। इससे शनिदेव जल्द ही प्रसन्न हो जाते हैं। साथ ही साथ शनि प्रसन्न मंत्र आपको एक एक ओम शम शनश्चराय नमः इस मंत्र का भी जाप करना चाहिए। दोस्तों, भगवान शनिदेव उस व्यक्ति पर भगवान शनिदेव की अपार कृपा निरंतर बनी रहती है, जो इन मंत्रों को और इन उपायों को करता रहता है। दोस्तों, यदि आप इनमें से कोई भी उपाय निरंतर अपने जीवन में करते हैं तो भगवान शनिदेव की अपार कृपा आप पर हमेशा बनी रहती है और इससे आप बहुत कम मेहनत किए बिना ही अपार जीवन में तमाम सुख सुविधाएँ प्राप्त करेंगे और अपार खुशियाँ प्राप्त करेंगे। दोस्तों, बता दें कि माता लक्ष्मी जी को धन की देवी कहा जाता है और कोई यही नहीं, कोई नहीं चाहता कि उस पर माता लक्ष्मी जी यानी खुश ना हो, बल्कि चाहता है कि खुश रहे और उनके ऊपर अपार धन संपदा की बारिश होती रहे। उसके जीवन में कभी भी सुख समृद्धि कमी ना हो। इसी क्रम से ज्योतिष की मत के अनुसार ग्रहों की चाल के कारण ऐसा संयोग बन रहा है कि दोस्तों, इसमें कल से यानी कि माता लक्ष्मी और भगवान शनिदेव एक साथ प्रसन्न हो रहे हैं। कल से क्योंकि कुछ राशि वाले जातकों के ऊपर शनिदेव भी प्रसन्न हो रहे हैं और कुछ राशि वालों की ढैया यानी खत्म होने वाली है। दोस्तों, बता दें कि इनके ऊपर शनिदेव की विशेष कृपा दृष्टि के कारण इन राशि वालों की अब किस्मत चमकने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इन राशि वालों के जीवन में अब होने वाले लाभ के बारे में आज हम आपको इस वीडियो में बताएँगे। तो आइए दोस्तों, शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली बार आए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें। जी हाँ दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जो सबसे पहली खुशनसीब राशि आती है दोस्तों, वो है दोस्तों सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातकों को बताएँगे कि आप लोगों के व्यक्तियों के जीवन से बुरा समय अब खत्म हो चुका है। इस राशि वाले व्यक्तियों के ऊपर शनिदेव मेहरबान होने वाले हैं। अब आज आप लोगों के यानी मान सम्मान की प्राप्ति तो होगी होगी, साथ ही आपको सफलताएँ भी मिलेंगी, चाहे आप व्यवसाय करते हो या नौकरी करते हो। इसके साथ ही साथ स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं में से आपको छुटकारा प्राप्त होगा। आप अपने शत्रुओं पर विजय प्राप्त करेंगे, घर परिवार में आपके खुशियों का वातावरण बना रहेगा। अगली राशि आती है दोस्तों, वो है कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातकों को बता दें कि आपके ऊपर शनिदेव मेहरबान हो रहे हैं। शनिदेव की कृपा दृष्टि लगातार रहने वाली है। आपके जीवन में जो भी समस्याएँ चल रही थी, उन सभी समस्याओं का अब अंत होने वाला है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार आपको अब आने वाले समय में अचानक बड़ा धन लाभ होगा। आपको अपने कुछ दोस्तों से मुनाफा मिल सकता है। उच्च अधिकारियों का पूरा सपोर्ट और सहयोग मिलेगा। नौकरी पेशा वाले व्यक्तियों के पदोन्नत होने की संभावना बन रही है। दोस्तों, अगली राशि आती है दोस्तों, वो है मकर राशि। मकर राशि वाले जातकों को बता दें कि आप लोगों के आने वाले समय में बहुत ही चाहा यानी अच्छी खुशखबरी मिलेगी, मनचाही नौकरी मिलेगी। इसके साथ ही साथ आप लोगों के अटके हुए काम भी अब बनते हुए नजर आएँगे और आपके जीवन में आने वाले सभी कष्ट दूर होंगे। आपको अपने जीवन में तेजी से सफलता होने से अब कोई नहीं रोक सकता। जी हाँ दोस्तों, आपको ये दोस्तों कई तरह के लाभ मिलेंगे। शनिदेव की विशेष कृपा दृष्टि के कारण अब आपकी ढैया में ही, ढैया से जो परेशानी थी अब वो नहीं होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, शनि की साढ़े साती में भी जो परेशानियाँ थी अब आपके ऊपर नहीं रहेगी, क्योंकि शनिदेव आपके स्वयं की राशि में है। दोस्तों, अगली राशि आती है दोस्तों, वो है दोस्तों यहाँ पर वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातकों को बता दें कि आपके जीवन में की सारी परेशानियाँ अब शनिदेव खत्म हो करने वाले हैं। जीवन की जितने भी कष्ट या मुश्किलें थी अब उससे निजात पाएँगे और वैवाहिक जीवन शानदार रहेगा, क्योंकि आपकी साढ़े साती खत्म हो चुकी है। साथ ही साथ दोस्तों बता दें कि आपके ऊपर शनि की ढैया भी नहीं है। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि आपके जीवन की सारी मुश्किलें अब खत्म करने वाले हैं। रुके हुए जो काम थे, पेंडिंग थे, वो पूरे होंगे। कोई बड़ा प्रोजेक्ट आपके हाथ लग सकता है। लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट में जबरदस्त मुनाफा देखने को मिलेगा। साथ ही धन संबंधी मामलों में आप बेहतर लाभ प्राप्त करते नजर आएंगे। नौकरी में प्रमोशन की योग है तो वहीं सैलरी में वृद्धि की योग है। दोस्तों, पांचवी जो राशि और अंतिम राशि आती है दोस्तों, वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जात को बता दें कि आपके ऊपर वैसे तो शनि की ढैया चल रही है, लेकिन आपके ऊपर शनि की ढैया का ज़्यादा प्रभाव नहीं रहेगा, क्योंकि दोस्तों शनिदेव आपके स्वयं की राशि है और मेहरबान है, तो यहाँ पर ज़्यादा दिक्कत नहीं रहेगी। लेकिन फिर भी आपको शनिदेव के मंत्रों का जाप अधिक से अधिक करना है ताकि आपको और सफलताएं मिले। दोस्तों, आपकी राशि पे इसमें बुद्धादित्य राजयोग भी बन रहा है। जी हाँ दोस्तों, अब दोस्तों अगली राशि जो आती है दोस्तों वो है दोस्तों मीन राशि। मीन राशि वाले जातकों को बता दें कि आपके ऊपर शनि की ढैया समाप्त है नहीं है, क्योंकि आपके जीवन में अब शनिदेव विशेष कृपा दृष्टि बरसा रहे हैं। विशेषकर आपको लॉटरी और शेयर मार्केट से अच्छा मुनाफा होगा। जमीन प्रॉपर्टी बेचकर जबरदस्त धन लाभ प्राप्त करेंगे। दोस्तों अगली राशि आती है दोस्तों, वो है दोस्तों मेष राशि। मेष राशि वाले जातकों को बता दें कि आपके ऊपर शनिदेव बहुत ही ज़्यादा मेहरबान होने वाले हैं। अब आपके रुके हुए प्रोजेक्ट पूरे होंगे। लोन के लिए आवेदन किया तो लोन मंजूर होता हुआ दिखाई देगा। प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी तो कई तरह के धन के बड़े प्रोजेक्ट पास होते नजर आएंगे। तो दोस्तों इन राशि वाले जातकों के ऊपर शनिदेव कल से बेहतरीन यानी मेहरबान होने वाले हैं और इन्हें बेहतरीन मौका प्राप्त करवाने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों जाते जाते कमेंट में सेक्शन में आप जय शनिदेव अवश्य लिखें और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करें। नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और उसे शेयर करिए। हर जय शनि।